नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम घर पे बनाएँगे थाली पीठ। तो थाली पीठ बनाने के लिए हमें आज चाहिए आधा कप गेहूँ का आटा, दो बड़े चम्मच चावल का आटा और दो बड़े चम्मच बेसन यानी चने दाल का आटा। और ये है काश्मीरी मिर्च। तो एक छोटा सा प्याज चाहिए और हरा मिर्चा, अदरक और लहसुन का चॉप चाहिए और नमक चाहिए, मंगरेला अजवाइन चाहिए, जीरा चाहिए और हल्दी। तो किसी बर्तन में सबसे पहले प्याज कटा हुआ डालेंगे। फिर ये है खड़ा धनिया को रोस्ट करके और कूटा हुआ। ये खड़ा जीरा है आधा चम्मच। ये अदरक, लहसुन और मिर्चा का पेस्ट है, क्रश किया हुआ है ये। ये अजवाइन और मंगरेला है, जिसे मैं हाथों से क्रश करके डाल रही हूँ। और ये नमक चाहिए स्वाद अनुसार। और ये हल्दी पाउडर आधा चम्मच। ये रेड चिली पाउडर है ये। अब हम डालेंगे इसमें तीन तरह का आटा जो घर में अवेलेबल है, जैसे गेहूँ का आटा, चावल का आटा और बेसन हर घर में रहता है। वैसे तो थाली पीठ में ज्वार का आटा, बाजरे का आटा मस्ट होना चाहिए, यानी मल्टीग्रेन आटा चाहिए। लेकिन अगर वो नहीं हो तो भी आप घर में आराम से बना के इसका स्वाद ले सकते हैं। तो ये सभी आटों और मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी देके इसको हम मिलाएंगे। हमें चाहिए सॉफ्ट सा डो, तो एक बार पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डाल के हम अंदाज से इसका हम आटा बनाएंगे। थाली पीठ तो महाराष्ट्रियन डिश है ये। महाराष्ट्र में तो हर स्ट्रीट का फूड है ये, हर जगह मिलता है और ये बहुत ही पौष्टिक होता है, हेल्दी होता है ये रोटी। तो चम्मच से तो अंदाज़ नहीं मिलेगा, इसलिए हाथ तो लगाना ज़रूरी है। इससे हमें पता चलता है कि इसमें और कितना पानी चाहिए या नहीं।
तो महाराष्ट्र के हर जगह लोग खाते हैं, जैसे कि तरह तरह का रोटी होता है, उसी में ये ये भी एक तरह का रोटी है। तो अब हम गैस ऑन करेंगे, तवा चढ़ाएँगे और छोटा छोटा बनाएँगे थाली पीठ। वैसे तो बड़ा बड़ा बनता है, पर मैं यहाँ थोड़े छोटे साइज़ का बनाऊँगी। तो इसी तरह से तवा को गरम करके गैस ऑफ़ कर दिए हैं। ऐसे हाथों से ही फैला करके पानी की सहायता से हम इसको पतला पतला कर लेंगे। और छोटा थाली पीठ बन रहा है तो इसमें एक ठो होल डालेंगे, जिससे कि हम इसमें मक्खन या घी डालेंगे तो आराम से ये अच्छा पक जाएगा। और अगर बड़ा बनाना होता तो कम से कम चार या पाँच होल बनाना होता है। तो इसे भी हम पानी की सहायता से इसे फैला लेंगे तवा पे ही और एक उंगली से होल बना लेंगे हम। इतने बड़े तवा में कम से कम तीन तो आराम से बन ही सकता है। तो एक और इसमें बन जाएगा। तो दोस्तों, आप भी अपने घर में एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे भी छोटे छोटे साइज़ का बना लेंगे। तो इस तरह से अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और बीच में मक्खन डाल देंगे। या तो घी में बनाइए या मक्खन में बनाइए या ऑयल में भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से हमें धीमी आंच में पकने देना है। बिल्कुल लो फ्लेम होना चाहिए। और इसी तरह से इसे हम दबा दबा करके सेक लेंगे। ये बनाना आसान है, जैसे घर में कैसे प्याज पराठा बनता है। तो इसी तरह से यही है कि इसमें तीन चार प्रकार का आटा लगता है और कुछ मसाले लगते हैं। तो बनाना बिल्कुल आसान है ये। फिर इसे ढक देंगे, दो मिनट के बाद फिर इसे हम पलट लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा से पक रहा है ये। इसको दबा दबा करके हम और मक्खन डाल करके इसे सेक लेंगे।
ये बहुत ही हेल्दी है, बच्चों के टिफ़िन में भी आप ये इस तरह से बना करके दे सकते हैं। ऑफ़िस के लिए भी दे सकते हैं टिफ़िन में। साइज़ छोटा हो तो टिफ़िन में आराम से अट भी जाता है। इस तरह से करारा और क्रिस्पी बनेगा ये। इसको दबाते हुए हम अच्छी तरह से सेक लेंगे और इसे फिर ढक देंगे। ढक ढक करके इसे पकाएँगे हम बिल्कुल लो फ्लेम में। तो अब ये देखिए बन करके तैयार है ये। इसका बना बनाया आटा भी मिलता है, तो आप आटा भी ले करके आप इसे बना सकते हैं अच्छी तरह से। तो इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो ये हमारा थाली पीठ बन के तैयार है। तो इस तरह से गर्मा गर्म मक्खन के साथ आप परोसिए। मैं यहाँ मिक्स अचार और भुना हुआ हरा मिर्च के साथ परोस रही हूँ। और दही के साथ भी अच्छा लगता है, नमकीन दही या मीठा दही जो भी हो, या मिर्ची की चटनी के साथ आप इसे पेश करें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो आप लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें।